हिनकान को गीता बता पुजारी से करा दी दूसरी शादी दूसरे दिन ही भागी दुलहन जी हाँ ये मामला है राजगर का जहां एक लुटेरी दुलहन ने शादी के नाम पर जाल साजी कर करीब सवा लाख का चूना लगा दिया देखे इस रिपोर्ट में प्रदेश में नित नए तरीकों से लोगों को लूटा जा रहा है पैसे की लालच में शादी जैसे पवित्र बंधन को तार-तार करने का मामला सामने आया है दरसल राजगर जिले में विवा के नाम पर ठगी का एक बड़ा मामला सामने आ गया है पुलिस की जानकारी के अनुसार राजगर जिले के खिलचीपुर में एक दलान ये सवा लाक रुपए लेकर एक पूर्व शादी शुदा मुस्लिम महिला को हिंदू बता कर उसकी शादी खिलचीपुर के गादिया कला गाउं के एक पुजारी से कर दी यही नहीं जब मामला उजागर हुआ तो महिला ने हंगाम मचाना शुरू कर दिया पुलिस में पूरे मामले की जानकारी लेते हुए महिला को गिरफतार कर चार सो बीस के तहत मामला दर्ज कर गिरफतार कर लिया यह रसूख सर्मा नामकर एक वेक्टिम अपनी कुछी मुद्दाने में उसका गाउं करता गादिया कला उससे पुजवली छेतर का यह गाउं है मालीपुरा वहां के नारान सिंग सो लिया था और यह जो महिला है फगड़ी गई दोनोंने मिले कर उससे सवालाग रूपे ल अपना नाम गीता बताया था और शादी होने जवाज भागने लगी शादी फॉर्मल तरीके से माला माला पेना करकी तो उसने कोई फेरे बगरा नहीं हुए था बाद में पर वहीला बाग कर जाने लगी और उन लोग उन उसको पकड़ ले उसको पुछताच करी तो उसने बता दे कि खिलचिपुर के गादिया कला गाओं के मंदर का पुजारी अशुक शर्मा काफी समय से अपनी शादी के प्रयास में था इसका फाइदा उठाते हुए दलाल नारेंट सिंग ने सवा लाक रुपए में उसकी शादी करवानी की बात कही वहीं जहां महीला गीत अबाई ने खुद को हिना खान निवासी छिनवारा बताते हुए पहले से शादी शुदा होने की चानक वारी दी व्यूर रिपोर्ट अंपी न्यूस राजगर